तो शूं हवे खाकी खत्रा मा आवी गई शे आज सवाल सो थी मोटो उबो थाई रहे हो चे पाच्छा किटला का समय मा बनेला किसाओनी जो बात करिये अर्वल्ली मा दोड वर्ष पहला जे किस्तों सामय आवे हो तो बूटलेगर गाडी चड़ावी दीदी हती बूटलेगर नटकावानों जेरे पोलिस से प्रयात न करेओ त्यारे त्यारे पीसाइन उम्रुत्यू थाई हो हतू अने तैना एक महिना आगाओ आज बूटलेगर त्यारे काईदानों सकंजों कसवानों प्रयात न करवा मा आवे हो पोलिस से तैनी फरदनी भावानों प्रयात न करेओ त्यारे कॉंस्टेबल पर आप्रकारे हुमलो थाई हो हतो अर्वल्ली नी जा घटना शे बीजी बाजू भचाव पासे कुंजी सर्गा में पन एक पूत्यू थाया हता जे रिते छाक्टा बनेला लोकों छे पोलिस न निश्रान बनावे चे बीजी बाजो ट्राफिक पोलिस चे ते सौथी वधारे जो नियमों नू भान करावा जाए वाहन चालक होने तो तेमने लोकों ना रोष्णू भोग बनवू पड़े चे आप कारणों जवाबदार होई शके छे परन्तु आवा किटला किस्सा ओ भुतकार मां बनेया छे के जहां ओवर स्पीड साथे जे वाहन उपसार थाई राया होई छे रस्ता पर्थी तेने रोपवानों ट्राफिक पोलिस जारे प्रयत्न करे छे वाहन चालक छे सामे व्यक्ती प्रवान थी करता ट्राफिक पोलिस ने धक्के चड़ावे छे ने किटला किस्सा ओ मत्यमन अम्रुत्यूपन थाई छे तो आज चर्चा मां अपनी साथ है वदू एक गेस जोड़ाई चुकिया वडोध रहा थी आसिस्टन पोलिस कमिशनर साउरब सिंग आपनी साथ है चोड़ाया चुकिया जो पूरा मामला दिन बदिन सामने आ रहा है क्या लग रहा है जो नियम कानून है वो इतने सक्त नहीं है कि लोगों में डर नहीं रहा देखे दियम कानून तो सक्त हैं उसमें कोई डाउट नहीं है कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि पुलिस और पब्लिक के बीच में जो गैप है वो बढ़ गया है जिसको पूरा करने के लिए हम अप्रियतन करेंगे जहां पब्लिक को हम अपील करेंगे कि उनको वैसा क्यों लगता है कि पुलिस के उपर उनको असॉल्ट करने के लावा और कोई solution नज़र नहीं आता पुलिस के उपर असॉल्ट होना एक बहुत गंभीर बात है और इसको कंट्रोल करने के लिए definitely इसमें कानूनी कारवाई तो होई रही है लेकिन इसके इलावा पब्लिक के साथ जुड़के उनके साथ मिलके हमको प्रियतन करना है कि पुलिस और पब्लिक के पीच में एक जो अतूट विश्वास निया जो रिष्टा हो बना जाने चाहिए और एक दूसरे के उपर विश्वास करते हुए हमें कानून का आदर करना है कानून के दारे में रहे के काम करना है ये मेसेज लेकर हम पब्लिक से मिलेंगे और हम उनसे जुड़के इसके बारे में इसके फीडबैक आता रहता है और उसके यए सब्सक्राइब करते हैं कही न कहीं अशुक्त है कि पुब्लिक जो है वो पुलिस पे इतना ट्रस्ट नहीं करती और यह भी हो सकता है कि कही न कहीं वो कानून को भी थोड़ा काजूली ले रहे हैं कि कानून तो है, strict भी है, लेकिन वो उसको इतना follow करना नहीं चाहते है, हो सकता है कि कुछ अपनी convenience के लिए दूसरों को inconvenience देने के attitude से हो सकता है कि पुलिस के साथ ठीक से वेवार नहीं हो रहा है, हमारे पुलिस कर्मी जो है वो सुबा से श्याम तक खड़े रहकर धूप हो या बारिश हो रही हो, वो जूटी करते हैं, अपनी तरफ से खूब मेहनत करते हैं और कई लोगों को दिखता है वो हमें अप्रोच करते हैं और अच्छे मेसेज़िस भी देते हैं और अपनी तरफ से पूरी सहायता करने कोशिश करते हैं हमारे साथ काफी लोग ऐसे जुड़े हैं जिन्होंने ट्राफिक करमचारियों के लिए अपनी तरफ से जो हो उनको सहायता में हो सके वैसे चीज़े दी हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो की काईदव को थोड़ा कैजुली ले रहे हैं इस वक्त और इस वज़े से जो है पुलिस पे असौल्ट हो रहा है एक गंभीर बात है इस पे हम सक्सक्त कानूनी कारवाई भी कर रहे हैं लेकिन जैसे मैंने आपसे पहले कहा कि एक मेसेज लेकर हम लोगों के पास जाएंगे उनसे जुड़ेंगे कानून के बारे में अवेरनेस भी होना जरूरी है वो अवेरनेस भी हम क्रियेट करेंगे अगर कहीं उनको कानून के बारे में इतना नहीं पता है कानून के बारे में उनको definitely aware करके हम definitely आशा रखते हैं आप इक्षा रखते हैं कि आने वाले दुनों में ऐसी घटना ही नहीं होंगे दो बारा रुजान जी, शुन कहशो आंगे? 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 जी, सरुप जी, आपसे पूछना चाहूंगे कि क्या लगता है आपको कि ट्राफिक पुलिस है, उनको जो पुलिस है, उनकी मदद की जरूरत पड़ेगी इस तरह के किस्सों से? जी, ट्राफिक पुलिस को अभी पुलिस की मदद की जरूरत पड़ गई है, इस तरह के किस्सों सामने आ रहे हैं, इस बारे में आप क्या कहेंगे? ट्राफिक पुलिस पुलिस का ही एक अहम हिस्सा है और पुलिस एक टीम है और ट्राफिक पुलिस जो है उनको डेफिनिटली जहां पे यह भी बात सही है कि हमारा डिपार्टमेंट अंडर स्टाफड है हमारे यहां पे वेकेंस बहुत जादा है उनको फिल अप करके हमारे प् Constable खड़ा रहता है, दो Constable खड़े रहते हैं, उनके साथ उनकी सहायता में उस टाइम पे कम लोग होते हैं, तो हम इस पे पी काम करेंगे कि हर एक पॉइंट पे हमारे पॉलिस कर्मी भी जादा रहें, क्योंकि इंपोर्टन है कि अपना डिफेंस ये लोग खुद कर सकें, जि जरुद पड़े तो, अपने आपको वो बचा भी सकें, क्योंकि आज किसी ने ऐसे कोशिश की है, हमारे की कल किसी के पास कुछ हत्यार हो, तो वो उसको भी यूज़ कर सकता है, तो ऐसे इंस्टेंस ना हो, उनको सेर्फ डिफेंस में भी डेफिनेटली हम ट्रेनिंग देग हर एक जगह पर हर एक और ओगनाज़ेशन में टीम एक साथ काम करते हैं, और ऐसे ही हमें दुसरे को मदद करके ही काम करेंगे आगे पी जी, रुजान जी आपने पुछवा मागिश के जिरी ते वाद करवा मावी रही छे के जे आखे ट्राफिक पोलिस मा कर्मचारियों नी संख्या ओची छे शुन तेना कारण पना प्रकार नी तकलिफ हो भी थाई रही छे? आए अगेन रिपीट से संख्या ओची जी ते यह 100% राइट माने एटला माट था ते रही टेमपरेरी भरती के जे करी छे एटला अथे संख्या नो इस्यू न थी एटले आशे कोई जग्या है पन जे मेजर इश्यू आए अगेन रिपीटिंगे मेजर इश्यू ए छे के दर अगेन रिपीट करूँ जे के फॉरण मां क्या है हमाभी की फॉरण मां भी बदा आपड़ा जिए अचे काग्रा काला जोई अपने लोको ने कबर चे सीची टीवी कैमेरा चे पिलाव प्राफिक वाला है पोलीस वाला हिया केमेरा मुख्यों चे एटले लोको ने लोको ने अगेन लोको ने रिस्पेक्ट करवीष पड़े तानके लोको लॉथी भी ये चे जीद युज आपने तियां भी है यह अगर लेट से आ केस से थे तरत अधर तम्हे थोड़ी बार थोड़ा जीच में में पेपर आवाथ चे बिए अधर अंधर उन्दर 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 पेपर बाद छपाई के बे आने आने अड़ी हो और आने पची आने पची आने अपने अटकावा मागेश समयना भावे आपनो खुब खुब आभारा आपा चर्चा मा उपसित रहाते बदल सवरब जी आपका भी बहुत बहुत शुक्री आप इस चर्चा में जुड़े इसल प्रस्टाचार नो कहीं शकाई के भुरिंग छे ते पोलिस विभागने पन बराबर नड़ी रहो और आज कारने ते ओ रिस्पेक्ट छे जे प्रजामा हो जो ये पोलिस विभाग माटे ते गुमावी रहा चे तो आ तमाम बाबत पर आशा राखे के आगामी समर मा वधारे कड़क नियमों बन शे अने पोलिस विभाग वधूने वधू सक्रियरी ते भाग तेनों अमल करशे अने बीजी बाजू जे प्राफीक ना नियमों शे तेनू प्रजा पन पालन करशे बिग डिबेट माथेरे बसाट लूज प्रजा आप शो नमस्कार